अरे, यादो दी, तारें 11 बज़ रहा है, यादो विटर आने में आपको एक गंटा लग्या, अरे सर, एक गंटा का होता है, इतना समय तो यहाँ गाव देहात में लोग खाना खाने में उबासी लेने में बिता देते हैं, लसे, यहाँ का का मामला है? यादो जी, यहाँ का भी मामला समय वाला ही है, देखिए एक और अवरत अपने घर ते सुबह निकलती है, अपने पतीस जागा रहा है, और निकलते वक्त कुछ सामान और अपने एक साल की बच्चे एक साथ की कलती है, अपने मायखी के लिए, लेकिन, उस अवरत की आधी चलिवी लाश उसके पती के घर में ही पाई जाती है, समझ में नहीं आ रहा है कैसे? सर, ये तो सिंपल सा केस है, दहेज के लिए पती ने खुदी अपने बीवे को मरा होगा? याद हो जी, एक तो आपको सब केस सिंपल सा ही रहता है, देखे, पती जो दिन मर गशलार था, और राप को हुलिका देंग में खा, जहेज वाला एंगल मुझे नहीं रहता है, तो कहुगा, उससे पहले अपनी बीवी को यहां पर जलाया होगा, उसके पास भुलिका देंग के लिए चला गया होगा, सर, अभी पिछले साल ये एक ऐसा केस था, याद हो जी, याद हो, शुनिए, अभी आपको ये अपना पुराना केस पर सुनाईगा, अभी पूरा फो नहीं, आप एक कान दरिए, अखलेश से उस अवरत यानि सविटा की और उस बच्चे की एक फोटो ने लिचे, इसके बाद हम लोग सीज़े निकलते हैं, निकलते हैं, पर कहां सर, दाय फूर सविटा के मैंखे, सर, पहुचते पहुचते तो सुबह हो जाएगी न, और कल होली भी तो है, ठीक है सर, चलते हैं, याद हूँ जी आप गिना है,